इनरे टैट्ड हो देर्ट को मैंने डी तैंपनएशन करा था क्यूरिसी इनुटियर मोडन एन इंतेगरीटिद मिजिएट अबरेबलिटी और तो थो में कुन से यहद पर आंस कि लोग ने चालू किया था इमपोर्द उप कंप्रेराईस्ट अपाउंटिंग के इंपोनन्स क्या है automation है जैसे हम लोगने बात किया था कि मैं एक general entry pass करता हूँ उसका लेजर बन जाता है लेजर से trial balance भी बन जाता है और trial balance से final account भी बन जाता है तो there is an automation in accounting अपना ये computerized accounting multi-user facilities multi-user facilities मनलब मैंने आपको बोला था कि एक साथ बहुत सारे जन एक ही data पर काम कर सकते है जैसे मैंने बोला कि अगर मेरे को fusion या फिर smart point class का journal entry मारना है जो भी सब है और book एक ही है तो थोड़ा entry मैं मारूँगा थोड़ा entry ये मारेगा तो थोड़ा entry Mr. A मारेगा B मारेगा C मारेगा एक ही book में एक साथ नहीं मास जटा पहले मैं मारूगा फिर आधा तुमार भाई बहुत में ध़किया आधा तुमार मगर ये क्या है मालूबे एक साथ एक साथ काम नहीं कर सकते हैं मगर computerized accounting में क्या है मालूबे एक टाइम पे एक साथ 5, 6, 7, 8, 10, 100 जन भी काम कर सकते हैं multi user ये multi user है महले एक साथ 10 जन काम कर सकते हैं understood accuracy और speed मैंने बोला था वो पीछे वाला point लिखना है accuracy और speed में और उसके बाद reduction in cost cost बहुट reduction हो जाता है पहले एक ही company में 10 जन रखने पढ़ते थे एक laser maintain करेगा, एक journal maintain करेगा एक purchase book, एक sale book एक ऐसा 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 अलग-अलग staff रखना पढ़ रहा था 15-15,000 वाला तो 15-15,000 वाला 10 staff भी रखा वो cost बढ़ जाता है उससे चाहे एक computer ले लिया 20,000 का उसमें एक software ले लिया जो मुश्किल से 10,000 का आता है 10,000 के computer software ले लिया और बस खतम एक जन accounting staff रख लिया वो accounting करता रहेगा वो इसका benefit क्या है मल में cost बहुत reduction हो जाता है फर्चा बहुत बच जाता है computer में as a financial sorry, as a financial records are to be entered only once in the system, the account will save his time in maintaining the record this will enable the business organization to employ few accounting पॉस्टन यह क्या हो ला है मलू में क्या कि financial record एकी बार enter करना है and एकी बार enter करना है only once in a system इससे क्या होता है accountant का time save होता है जो maintain करना है उसका accountant का time save कर रहा होता है और उसी क्या कारण बोल रहा है कि this will enable the business इसी से business में क्या होगा this will enable the business organization to employ few accounting personal यह पीछे जो personal लिखा है few accounting personal मतलब few accounting staff personal का मतलब जो पीछे personal लिखा है वो परसनल मतलब staff employee few accounting employee रखने पड़ेंगे few मतलब एक दो पहले company में ना 50-50 लोग खाली account के लिए रखते थे 30-30 लोग accounts के लिए लगते थे आज खाली एक CA रख दिया ना इनफ है एक CA उसके अंडर में दो जन रख दिया बस खत्म है company में बड़ी company रहेगी तो बड़े accountant चीए जादा चीए मगर ऐसा तो एक रख दिया तो बहुत है ओके I hope you will understood ओके reduction in cost के as a financial records entered once in a only once in a system तो के this will lead this will save the time of the employee and this enables the company इसके कारण company क्या फाइदा उटा सकती है खाली few staff ही चाहिए few accounting staff ही चाहिए और अगर few accounting staff चाहिए तो भई पहले क्या था मलूँ मैं आप ये जैसे कि जब तक computerize नहीं आया था ना पहले ये ticket window रहती थी ना boreoli की ticket window उस पे 10 या 12 window थी ऐसा line से 12 window थी और सब जगा पे ticket मिलते थी और सब जगा पे लंबी-लंबी lying रहती थी फिर computerize आया कि तुम अभी mobile app से भी ticket download कर सकते हो local ticket बोल रहा हो इदर से अंदेरी जाना है तो वो UTSF है आप ticket book कर सकते हो अंदेरी तक की आप pass भी उसमें book कर सकते हो फिर उसके बाद उदर उन लोग ने machine लगा दिया ticket machine उसमें आपका रिचाज होगा उसमें click करो ticket आजाएगा तो उसके कारण नहां हरे टिकेट विंडो पे बहुत कभ लाइंग हो गई भाई पहले आप जब जाते थे ना पहले बहुत पहले जब जाते था था ना तब लंबी-लंबी लाइंग रहती थी और गाउं की टिकेट के लिए गाउं का टिकेट अगर निकालना है पुचरात हो कोई भी आपको पता है सुपह छे बज़े से लाइंग लगाना पड़ता था बोरियो लिमेंट एक ताइम ऐसा था आपके पापा को पूछ ले था छे बज़े वो लोग चले जाते थे इसके कारण पूटराइज होने के कारण ना बहुत काइम भी से वोता और कॉस्ट भी से वोता है सब्सक्राइब का से हो गया वन्हें को इतने जंब बगार जादा देना पड़ता था अब कम हो गया उके systematic and up-to-date records एक तो रेकोर्ड है ना इसमें systematic रहेगा रेकोर्ड ऑटोमेटिक डेटवाईज हो जाता है आप पहले 10 तारीक के एंट्री डालो फिर 5 तारीक के एंट्री डालो फिर एक तारीक के एंट्री डालो तो record टो जाता है देट वाइस तूजब उसका प्रिंट निकालेगा तूजब किसी को दिखाने के लिए वह पुलेगा ना तो वह देट आज ही हो गया रहेगा जब कि अपनी बुग में क्या है पहले 10 तरीक का डालोगे तो पहले 10 तरीक का रेकॉर्ड होगा फिर 5 तरीक का तो रहे है क्या पास तरीक का बेड़ा तो गुटराइज रेकॉर्ड में किया है वालो विदेट वाइज अरेंज हो जाता है और कंपिटराइज अकाउंटिक सिस्टम एंशोर systematic and up-to-date financial record of the business organization वो ही जो point है वो ही उसने elaborate किया है कि computerized accounting system से क्या होगा भाई ensure systematic and up-to-date financial record of the business organization आप समझे क्या business organization का up-to-date record और यह होगा अब समझे ना बरो बर ना वो ही point को elaborate करना है अब सी क्यों आरे बटा है वो ही point को elaborate करना है huge storage capacity storage capacity is huge computer में कितना भी storage कर सकते हो 10 GB, 50 GB, 100 GB, 1000 GB, okay 1 TB, 2 TB, okay जितना उसका अपना हाड़ेस वहेगा उतना अपन से उसका सकते है तो huge storage book तो क्या 200 page की थी रजिस्टर 200 page का था भर जाता था okay फिर वो भर जाने के बाद उसको भी दिशेव जगा पर रखो वो इसको दिमंग ना लगे पानी ना लगे तो वैसा लग जाएगा तो यह रेकोड़े ना जो भी accounting जितने भी business मेंने ना भाई एक इंडिया में में रूल बता देता हो आपको जितने भी business मेंने ना उसको अपने आज साल के accounting record रखना है पिछले आज साल के आज समझो मैं जितनी भी कंपनियों का मैं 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 सिय हूँ या फिर मैं चेकिंग करता हूं जितनी भी कंपनी का ओके तो सब कंपनियों को हम लोग ने बोलके रखा है कि आज साल के record एक एक पेज तेरे पास होना चाहिए मैं आज 2021 चल रहा है तो 2013-14 हम लोग ने बोलके रखा है 13-14 का भी record तुमारे पास होना चाहिए और यह income tax वालों ने बोला है कि आज सुराने 8 साल तक हम कभी भी record मांग सकते तुम तभी ऐस ज्वलब record मांगे गें उन लोग को कुछ मिला प्रूफ मिला किसी ने बोला उसको लोग को प्रूफ मिला कि 2014 में संदिप में एक करोड का इधर कुछ किया था दो करोड का इधर कुछ प्रॉपटी खरीदा दो करोड का गोल्ड खरीदा दा किसी ने उनको इन्फोमेशन दिया तो आपको पता है क्या होगा वो तुरण मेरे को नोटीस आएगा वह तेरा वह साल का पुरा सब डूपस ओफ अकाउंट्स जितने भी तुने ट्रांसेक्शन किया जितना भी सेल किया हो सब के बढार करोड कर अकाउंट से नहीं पहले से पूर के रख आइज़ एंड में किसी बी बिजनसमें के पास आठ साल के पूराने रेकोर्ड होने चाहिए तो भाई यह बुक्स ओप अकाउंट्स पहले जो लिखते थे ना तो यह बहुत दिक्कत होती है कि यह बुक जो भर गई अभी इसको आठ साल तक संभाल के रखना है ना पानी लगना चाहिए ना दीमक लगनी चाहिए कुछ इन केस ओफ अमैन्योल अकाउंटिंग इस रिखार तो मेंटेन सेपरेट बूक्स एंड रजिस्टर पूर इच फाइनचियल यह और यह बूलत रहा है वालों में इन केस ओफ नुल्छ अकाउंट्ट मैंनीव पर लब समयशने हो ना हाथ से लिखने वाला इन केस ओफ अधियो अगाउंटिंग ज तर ना नया बुक्स और रजिस्टर बनाना पड़ेगा नया बुक्स वोर रजिस्टर बनना पड़ेगा अबना ये अचाउंट्स में इसा नहीं होता है बैई हर साल नया ककॉंपुटर नहीं खरिते हैं ये ये कॉपुटर ये कऊच। ये साल का कंुपुटर पर चलो यह साल किया एक को प्रद्धी वे दो दूसरा कंपुटर दूसरे साल ऐसा नहीं रहता है, तो वह वही बोलना चाहता है, इन केस ऑफ कंपुटर राइस सिस्टम, वन कंपुटर सॉफवेर एक ही कंपुटर में, एक ही सॉफवेर में, आप 10 साल का, 20 साल का, 40 साल का भी अकाउंट्स लिख सकते हो, समझ में आँ, वो कंपुटर के अंदर ही रहेगा, तो शुरुवाद ऐसे करना है, इन केस ऑफ मैंड एक ही कंपुटर में, एक ही कंपुटर में, एक ही सॉफवेर में, एक ही तहली में आप 10 साल का अकाउंटिंग सकते हैं, हो, के चलो, कंपेक्ट, no matter how voluminous the financial data is, कंपुटर के इन स्टोर, इज इन पॉम्पेक्ट का मतलब छोटा, अभी जैसे के समझो के पहले तो क्या था वाहों में क्या, आप हमारी पुरानी, मैं, मैं, मेरे को सिए बढ़ के समझो, आइंट नौ साल होगे, तो एट तो नाइन यार्ज जब मैं जस्ट नया नया सी बना था, 2013 में, तभी तो बच्चा था, लब कुई सिरियस भी नहीं लेता था, एक्डम, तो कंपनी में चाहता था, तो भी बूलता था, कौन ये कोई आ गया, बच्चा आ गया है वाई, कुछ सिए भी ये तो कुछ रह नहीं है, वैसा, तो एक्डम, हाँ, भी मैं थोड़ा सिरियर सिटीजन हो गया हूँ, तो पहले तो क्या बच्चा एक्डम था, 22 साल का एक्डम, 22-22 साल का था, वो जस्टीव एक्डम क्लियर करके निकला था और था, वो भी ज़्यादा था, कहीं में भी तो सिरियसनी ले दे थे, सो पॉइंट इस देख, गुलना ये चाहता हूँ, तो वो टाइम पे 2012 में, तेरी कंपनी का है ना, कोई इंकम टेक्स का केस आया था, वो उसके पहले दस साल का था, वो टाइम पे ना, ऐसा था था, कि दस साल तक पुराने रेकोर्ड रखने आपको, दस साल का, ये इंकम टेक्स का जो रूले न, वो ये टाइम साया, कि अभी दस साल था, तो पहले दस साल था, तो दस साल था, ए हमको ऐसा मिला है चीज कि तुने कुछ यह फ्रॉड किया था तो हम लोगे ना 2002 का केस आया तो उसमें बुला सब चीज देखिया हूं वोगे उसका एक फ्लेट था चन्नी रोड में उसका एक फ्लेट था वो फ्लेट में ना टूबी एचके दा उसमें वोस्तोर करने के लिए रखा था उसमें एक रूम् से माइड से इस्ट में पूरा से घंटेल है सब बैंक के स्टेट मैं इसकी अभी 10 बैंक के स्टेट्मेंट सब के लेजर सब पूरा एक आधा रूम बढ़के रखा था उसने तो उसमें से हम लोग को ढूंड़ना और एक चीज ढूंड़के देना लोग को देते देते वह दस दिन लगा था को पॉइंट इस एक यह को पेंट नहीं था चोटा लेंगा तो के और कंपेंटर में क्या है वह वह सब कंपेंट रहेगा तो मैं सीधा चालू करूंगा मेरा तो के वह सब्सक्राइब मेरा मेरा तो कंपेंटर में सब कंपेंट उतक हो जाता कि मैं कुरा जाता है मैं आज भी देखाँगा दो असार तंदा के जो अधर खाली वह एक घर बरके है कि गर्व लब सब काजसरा दर्पड की गुड़ों फिर्पार प्रियुड विर्भा बुट्री प्रियु गवनियुक्त अच्छाइब गर्व वालुमुमियर मतलब किया वालुमियर मतलब पत्रूम पत्रूम quarantine क्वांटिटी में ज्यादा वाल्यूमनेस का मतलब बहुत सारा नो मेंटर्स बहुत सारा फाइनेंशल डेटा है इन अ कंपुटर बट कंपुटर के इन स्टोर इजिन कॉंपैक वे एक छोट इसे पोईटर में ही से करने वाला है वैसा नहीं कि पुरा रूम बर जाएगा कंप क्या मलान गूब बेटा हो नो मैं टर्स पोई गितना भी दिटा हो नो मैंटर्स ओके इस पॉक्प्विटर कें सोरेट इसें पॉंपैक वे इसे फाइनान चैनल इंवे डिकराइब सुटर इस पिए थीपरिट बेक बांट अब टेकन ऑन एक्स्टानल प्रूरिज डिवाइ सबस्क्राइब और बॉट जो भी हो उसके अंदर कुछ भी स्टोर होता है वो है इस्टोर होता है होती है आज मैने किसी क्लाइन का का अकांटिंग लिखा है अक्या करता हूं मैं उसके उसके अलग हार्डिस्क करता हूं तो वो मुलते है कि the financial information can be stored in a hard disk and if it requires backup और एक तो हाड़ीस में store करता हूं और मेरे को और backup चीए जहरोग्स को पी जहरोग्स को पी जहरोग्स में क्या करता हूं मैं एक external device में घर पे मेरा computer ना उसमें भी सब सेव करके रहता हूं अभी मेरे कि हो सकता है कल मेरा laptop बिगड़ जाए वाई वो सकता है मेरे लेपटोप कुछ उठ जाए तो मैं सभी बैका पे ना इंट्राव या उसमें रखाऊ हूं समझ में आया क्या आपनों को transferability and sharing information computer accounting system allow the business organization to share the financial information with the interested parties हम लोग शेर भी कर सकते हैं यह जब के वो manual data रहेगा वो mail कैसे करोगे वाई mail कैसे करोगे उसको कहीना कहीं देना देने जाना पड़ेगा कोई मंगाएगा देने जाना पड़ेगा या फिर जरोक्स टिकालो जरोक्स टिकालके देने जाओ और mail करना है तो भी पहले यह कंप्यूटराइज डेटा यह ना पेटिंग परेगा कोई लिए वाई पेटिंग पर कोई नीए दोस्त नहीं है वेटिंग में कोई दोस्त चलो ओके तो शेर इसली कर सकते हो आप शेर क्या इसली कर सकते हो इन डिस केस तो इतना ही करना उसमें यही पेट यही तक और बस अभी ने ने क्सक्राइज करते है तो के अधर बहुत कम पच्चे आया यह तो फॉलाइंग कंपोनेंट्स ऑफ दे कंपोनेंट्स एक तो हाड़ डिसके अधिस को भी मैंने आपको बोला अधिक्स मतलब क्या जिसके अंदर से होता है वह अधिसके तो के हाड़वेर है सोफवेर कंपनी परस्ट तीन चीज़ की जरूत है हाड़वेर हाड़वेर और सोफवेर तो बता है ना है हाड़वेर मतलब यह सब सामान जो पुरा कंप्रेटर वह हाड़वेर है कंप्रेटर के अंदर एक एक जीप है एक एक ऐक बटन है वह हाड़वेर है तुम टैली में लिखोगे वह कंप्रेटर के अंदर सोफवेर और कंपनी पर्सनल मनलब कंपनी का इंप्लोई तो तीन लोग लगते हैं तीन चीज़ की जरूत है अकाउंटिंग पुरा करने के लिए एक तो हाइड ड्राइव हाइड ड्राइव मनलब उसके अंदर देरा टैली का सौफ़ेर और तीसरा आद में यह तीनों में से एक भी नह क्या सबस्टाइब तुमीं नहीं है कंपनी परेखा मसें सबस्केبة प्रिंटर डिस्क ड्राइव मोनिटर मतलब सबस्टें हो वो वह क्या चीज़ आगया ओपर आता है खुष को इसके दालते फिर दालेगे वह वह इसको आपके सिस्टम रिक्वाइर और नेट्वर्ट तेरो सबसे बहुत तो क्या चीज़ है नेटवर्क मतलब समझते हो ना सब्सक्राइब करें तो पहले बोलते हैं तो ना बेसिक रिक्वार्मेंट क्या था रोटी कपड़ा मकान और इंटरनेट यह बेसिक हो गया लोग के पास जो मुबाइल है तो तुम या तो इंटरनेट वाला कराते रहोगे या तो वाइफाई देना वाइफाई देना बस हो गया अपना काम कतम तो भाहि उसके बिना तो तो मारा मुबाइल कुछ काम कर नहीं है तो विस्टि है रोटी कपड़ा मकान और इंटरनेट है बेसिक रिक्वाइरमेंट आज के जनरेशन की आज के जनरेशन की हमारी नहीं हम लोग पूराने जमाने के रिक्वाइर नेट्वर्क सिस्टम ऑफ इलेक्ट्रोनिक लिंकेज डिट अलाउस डिफरेंट कम्पूटर तुशेर्ज दा इन्फोमेशन विदिन दा नेट्वर्क ऐसा सिस्टम होता है कि देखो जैसे अकाउंटिंग का आज मेरे ओपिस में कैसा है मालू में क्या समझो के मेरे अकाउंटिंग में दस यह साड़ साऽान तो 10 तो दस तो का मेरे को यह सब्सक्राइब करते हैं एक, तीन, चार पांच, छे साथ, आट नुँदस, और मैं 11 वा, तो मेरे को है ना, दूसरे नंबर की PC का डेटा देखना है, तो मेरे को खड़े हो कि उसके PC में नहीं जाना है, मेरे PC से है साना, नेट्वरक से कनेक्टेड है सब PC, नेट्वरक का मतलब ये सौब PC से कनेक्टे में उसके PC में क्या है ना वो सब देख सकता हूं खाली एक डालना पड़ेगा पासवर्ड वो पासवर्ड भी नहीं डालोगे तो चलेगा वो पहले से अकर ऐसा नेटवर्क रहेगा ना अभी मेरे को समझों कि कि वह एक करें अब मिरें को एक पीसी में जो डेटा ना वो चाहिए तो मैं क्या करता हो आप्षिंए यहां खरणा नेटवर्क अने बंड़स्टू करेंग्ड ड़िटा एंड डाक्टिमेंट नेटवर्क से क्या होता है अब बिटरी करें रहते हैं जैसे हम लोग वाइफाई हम लोग इंटरेट उसके पाधे हैं वह सी तरह नेटवर्क से PC कर अब लोग उसका PC यूज़ कर पाता है okay the way gonna the system of electronic linkage network would have system of electronic linkage that allows that allows different computers to share the information within the network difference computer to share information within the networks in the network system many computer can be connected to the main computer or server which stores the program and the data with the right communication of hardware and software the auditors in maharashtra can assess the data of clients located in kerala the result in speed computer accounting के कारण ही आज हम लोग का भी काम चल रहा है यह देखो क्या बोल रहा है कि with the access of network मैं आज बैठे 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 बांदरा चर्च गेट बरीड लाइन मैं जिदर फोरें गया था उदर मैं उनका बैठे बैठे यहां पर accounting लिख रहा हूं या accounting चेक कर रहा हूं मैं जैसे आउट ओफ इंडिया गया था उस company का मैरेको अभी भी last year भी जाना था यह साल भी जाना था तो के मगर यह lockdown के कारण नहीं जा पाया यहां पर बैठे बैठे अकाउंट लिख रहा हूं यहां पर बैठे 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 रूच क्या करता हूं उदर के PC का एक्सेस ले लेता हूं नेट्वक से नेट से और फिर वहां उन लोग के PC पे यहां पर बैठे बैठे काम करता हूं that is you तो वह वही एक्जांपल दिया with the network एक benefit खाय है with the right communication hardware software उसने एक एक्जांपल दिया कि auditor in Maharashtra Maharashtra के अंदर बैठा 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 एक ओडिटर ऑडिटर में आप समझेंग करने वाला तो एक आप कुछ भी लिख सकते हो मुंबई वाला वाई चैन्नाई कमिल नाडू जो भी पाकिस्तान आप लोग का जो भी गाउं रहेगा पाकिस्तान वो सब कुम लिख सकते है को के थरिजल्टिट्पीर और इस से क्या होता है स्पीर और यह और वोट भी लोवर कोस्ट कोस्टे है कीटना खर्चा बचा बचा बचाल उसका उसका कि तो तो कि इस दिन भी रहने को वहां पर पर को लग जाएगा तीनुसार लाग लग तो तीन चार लाग का खर्चा हो जाएगा तो उसे यहां पर क्या हो गए। कंपरी को बहुत ही अच्छे कोस्ट में इंकर होगा रेधर देन मैं उसकी साइट पे जाके काम करूँ उससे अच्छा सौफ़ेर उसके बाद सौफ़ेर का मतलब क्या है एक सेट अफ प्रोग्राम सौफ़ेर का मतलब क्या है एक प्रोग्राम जो क्या करेगा तेरा जो टास्क है न वो पर्फॉर्म करेगा तेरा डिजार टास्क क्या करेगा पर्फॉर्म करेगा उसको गोलते है सौफ़ेर सौफ़ेर इस नथिंग बट सौफ़ेर इस वाट सौफ़ेर इस वन ओफ दी प्रोग्राम विच तिरिक्स विच क्या करेगा टास्क करेगा okay, do you think, it means in person, it means in personñmec staff personal espritsonial are critical to the success of any endermyer because people operate the system personal is very important for any any endermyer, it means it's benefit personal is required for a success क्योंकि क्यों विकाव्स यह सिस्टम कौन ऑपरेट करेगा भाई कौन ऑपरेट करेगा परस्नल उसके बिना तुम कॉम्पिटर लाके रखा और सॉप्वेर डालके रखा और अर्टोमेटिक होने वाला नहीं है कि बॉडवड़न अगाँटिंगा गिवज नौन अकाउटिंग परस्नल अकशेस इस पुद्धाट अगियर तुम उसके बुला कि ऑदर अक्पाउटिंग जो है वो यक पार्ट बन गया हा ऐज और एक परस्नल एक पार्ट बन गया है पूरे हमाटिंग सिस्टम का कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है बोलता है मैनेजमेंट को बहुत सावधानी बरती पड़ती है यह सब डेटा रखने का क्योंकि बहुत सारे जन कंपणी में दो जार लोगों के कंपणी है मगर मैं चाहता हूँ यह इंफोमेशन खाली है पांच जन कोई पता हो तो वो लोग क्या करते है पूरा सौफ़वर पासवर्ड प्रोटेक्टेट रहता है पासवर्ड के बिना तु प्रेशन अफ अकांटिंग डॉक्युमेंट कंप्विटर सौफ़वर से तुम यह सब यह आपका जो इन्वोईज है वो कितर से बन के आता है भाई